हम बात करने जा रहे हैं Integers की, लेकिन इससे पहले कुछ नंबर्स के बारे में आपको पहले से जानकारी है। आप जानते हैं कि भाई एक नंबर्स को, एक तो नेचुरल नंबर होता है, हम शायद बता भी चुके हैं एक बार। नेचुरल नंबर होता है जिसको कि हम वन टू थ्री ऐसे लिखते हैं, ठीक है। दूसरा आपको बताया गया होल नंबर्स होता है, उसमें जीरो भी इंक्लूड हो जाता है, हैं। इसके बाद Integers होते हैं जिसमें कि जीरो वन टू और निगेटिव नंबर भी शामिल होते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको बताया गया प्राइम नंबर्स होते हैं। प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? जो अपने से और वन से अलग अलग दो नंबर से डिवाइड हो, अगर अलग अलग दो नंबर से हो, एक खुद और एक वन, <clears throat> जिसमें कि two three five and so on थे। एक आपका <clears throat> बताया गया था कंपोजिट नंबर, कंपोजिट नंबर जिसमें वन के अलावा दो अलग अलग फैक्टर्स हों, वन के अलावा except one there is more than two factors. इनके अलावा क्यों बोला कि जैसे आप ये कंफ्यूज ना हो कि one is a prime number, one is not prime number, ठीक है। तो, तो ये आपका क्या हो जाएगा, वन तो होगा नहीं, तो क्या होगा, फोर होगा, सिक्स होगा, एट होगा और बहुत सारे नंबर्स होंगे, ठीक है। फिर आपको इवन नंबर्स बताए गए, जो नंबर्स टू से डिविजिबल होते हैं, हैं? टू फोर सिक्स इस प्रकार के नंबर। फिर आपको ऑड नंबर बताए गए हैं, जो नंबर्स टू से डिविजिबल ना हो, यानी वन थ्री फाइव ये ऑड नंबर्स होते हैं, है ना। इसके बाद हमने को प्राइम बताया है आपको। को प्राइम बताइए जरा, ये नया वर्ड आया है, हमने बताया था एक बार। को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, फाइव और आप सुनिए ध्यान से, को प्राइम इसीलिए हमने पूछा था, को प्राइम का मतलब होता है दो ऐसे नंबर जिनमें वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो। अब बताइए एग्जाम्पल, दो ऐसे नंबर जिनका एचसीएफ पढ़ा है ना, एलसीएम एचसीएफ पढ़ाया गया आपको, हाँ, जिनका एचसीएफ वन हो, यानी no common factor except one. अब बताइए फाइव और सिक्स हो सकते हैं? हाँ, दो ऐसे नंबर जिनका जो एचसीएफ हो वो वन हो, यानी कोई भी उसमें कॉमन फैक्टर ना हो, वो को प्राइम होते हैं, ठीक है। ये बड़ा कंफ्यूजन वाला, बड़े कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आता है बहुत, क्योंकि नाम से लग रहा है ना कि दो प्राइम नंबर, जी नहीं, दो ऐसे नंबर का पेयर जिनका एचसीएफ केवल वन हो, यानी कोई भी कॉमन फैक्टर उसमें ना हो एक्सेप्ट वन, ठीक है। तो मैं आज बात करने जा रहा हूं Integers की। देखो Integers में नेचुरल नंबर भी आ जाते हैं, क्योंकि इंटीजर पॉजिटिव भी हो सकते हैं, निगेटिव भी हो सकते हैं, ठीक है। जरा ध्यान से समझिएगा। देखिए तो इंटीजर को जानने के लिए आपको नंबर लाइन को जानना होगा, ठीक है। इंटीजर को किससे इंडिकेट करते हैं? नहीं, Integers को इंडिकेट किस सिंबल से करते हैं? What is what symbol we use to represent integer? I से लिखते हैं हम इंटीजर को, आई से लिखते हैं, लेकिन एक्चुअली स्टैंडर्ड नेम जो है वो इंटीजर को जेड से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। कारण होता है, एक ये वर्ड है जहलन, जहलन एक वर्ड है जो एक बुक लिखी गई है इंटीजर्स के ऊपर, ठीक है। तो ये वहाँ से वर्ड लिया गया है, ज़्यादातर जेड से रिप्रेजेंट करना चाहिए, वैसे आई से भी करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर लाइन की, क्योंकि नंबर लाइन आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। देखो ये नंबर लाइन होती है, नंबर लाइन की पहली कंडीशन यह है कि दोनों तरफ एरो होना चाहिए, ठीक है। जीरो, जब हम अपने राइट साइड में जाएंगे तो नंबर प्लस होंगे और जब लेफ्ट साइड में जाएंगे तो नंबर माइनस होंगे, यानी जीरो टू थ्री। और जब हम इधर अपने लेफ्ट में जाएंगे, अपने लेफ्ट में जहां आप बैठे हैं अपने लेफ्ट में जाइए आप, minus one minus two minus three, ठीक है। अगर आप इंटीजर्स को देख, ये तो इंटीजर्स हो गए, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, ठीक है। यानी जब आप राइट साइड में जा रहे हैं तो आप इंक्रीजिंग आर्डर में जा रहे हैं और लेफ्ट साइड में जा रहे हैं तो आप डिक्रीजिंग आर्डर में जा रहे हैं, ठीक है। अब इंटीजर्स को कैसे प्लस करते हैं और कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, दो चीज़ें हम बताने जा रहे हैं, देखो ध्यान से। पहली चीज, अगर आपने टू और थ्री को प्लस किया, अब आप कहें तो बहुत सिंपल चीज है, तो हम जानते हैं ये फाइव आ गया, ठीक है। क्यों? जीरो से हम पहले गए टू के पास नंबर लाइन पे, और फिर प्लस करना है, फिर गए थ्री और बढ़ा दिया हमने यहां पर वन टू थ्री, तो हम कहां पहुंच गए? फाइव के पास, तो फाइव आ गया। लेकिन अगर हम कहें आपसे कि टू में प्लस करना है माइनस थ्री, या यूं कहिए टू माइनस थ्री करना है, तो देखिए माइनस में किधर जाना होगा नंबर लाइन पे, माइनस में जाना होगा आपको लेफ्ट और प्लस में जाना होगा आपको राइट। तो एक्चुअली में ये लिखा है टू माइनस थ्री, तो देखिए नंबर लाइन पे कैसे आप जाएंगे, ये zero one two three minus one minus two minus three minus four. देखिए पहले आप जाइए टू के पास, एक स्टेप दो स्टेप टू पे पहुंच गए आप, या आप डायरेक्ट टू पे जाइए, ऐसे उछल के मत जाइए। नंबर लाइन की हेल्प से कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि नंबर लाइन पे दिखाओ, जीरो वन टू। देखिए जीरो से आप प्लस डायरेक्शन में जाइए, टू के पास पहुंच गए आप। अब कहां पे आप बैठे हैं, टू पे, अब हम टू पे बैठे हैं ना, तो टू से लेफ्ट साइड में कितने स्टेप हम चलेंगे? नहीं नहीं, यहां देखिए कितने स्टेप चलेंगे हम, थ्री स्टेप चलेंगे ना। टू से हम लेफ्ट में थ्री स्टेप चलेंगे। अच्छा, ये है minus one, minus two, minus three, तो one step, two step, three step. तो यहां से जब वापस लौट के हम आएंगे तो हम यहां पहुंच जाएंगे। कहां पहुंच गए हम? माइनस वन पे। तो इसका रिजल्ट क्या आया? माइनस वन। समझ में आई नंबर लाइन पे कैसे हम करते हैं? ठीक है, जैसे मान लिया, भाई रूल हम बता देंगे, मान लिया आपसे कहा जाए माइनस टू और माइनस थ्री और कहा नंबर लाइन पे बताओ, तो देखिए क्या होता है सिस्टम। ये नंबर लाइन बनाया आपने, zero one two three four minus one minus two minus three minus four minus five minus six, तो minus one minus two minus three minus four minus five minus six, one two three four. Visible है ना जो हम लिख रहे हैं? देखिए पहले जीरो से आप माइनस टू पे जाना है तो लेफ्ट या राइट, तो पहले जीरो से आपको लेफ्ट में जाना है, माइनस टू पहुंच गए, फिर वहां से तीन स्टेप और लेफ्ट में, तो एक दो तीन, तो आप पहुंच जाओगे यहां पर। किस नंबर पे पहुंच गए आप? तो you will get minus five. तो ये तो हो गया with the help of number line you can find the value. ठीक है, पहले इसे नोट करते जाएं फिर हम बात करें। मान लिया हमको जरूरत, इस नंबर की जरूरत क्या है। देखिए मान लिया एक सी लेवल पे हम हैं, अब हम कह रहे हैं कि एक बर्ड है जो 10 मीटर ऊपर उड़ रही है, एक फिश है तो 10 मीटर नीचे है, तो हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ऊपर नीचे वो कैसे करें? तो ऊपर वाले को हमने पॉजिटिव मान लिया, नीचे वाले को हमने निगेटिव मान लिया, ठीक, लेफ्ट वाले को राइट वाले को। तो हम नंबर में अगर लेफ्ट राइट जाना चाहते हैं तो नंबर को बाइफरकेट करना पड़ेगा ना, ये नंबर लेफ्ट में है पॉजिटिव, राइट में है तो निगेटिव। हमको प्रॉफिट लॉस होता है, कहीं पर फायदा हो जाता है दस रुपये का, कहीं नुकसान हो जाता है, तो वहाँ पर प्लस माइनस की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए ये इंटीजर की ज़रूरत पड़ी। ठीक है, अब जरा समझिएगा, अब हर जगह तो नंबर लाइन होगी नहीं भाई, हर जगह नंबर लाइन तो कर नहीं सकते, तो समझिएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, मैं प्लस माइनस की बात कर रहा हूं, मल्टीप्लाई की बात नहीं कर रहा हूं। हमेशा ध्यान रखिएगा, सेम साइन के नंबर्स को अगर प्लस करना है, फिर समझिएगा, सेम साइन के अगर नंबर्स हैं तो प्लस कर रहे हो तो वो प्लस हो जाएंगे और उसी साइन में आंसर आएगा। समझ में आई बात? जैसे आपके भाई किसी के पास हमारा माइनस टेन रुपीज़ है, मतलब टेन रुपीज़ का उसने उधार लिया हमसे, फिर माइनस ट्वेंटी और उसने उधार लिया, तो कुल माइनस में लिया जाएगा ना थर्टी।
ठीक है। तो जब भी सेम साइन हो, यानी प्लस ट्वेंटी प्लस टेन दोनों ऐड हो जाएंगे, आंसर प्लस में आएगा। माइनस ट्वेंटी माइनस टेन दोनों ऐड हो जाएंगे, आंसर माइनस में आएगा। ये रूल पहला समझ में आ गया, ठीक है। दूसरा ये है अगर डिफरेंट साइन है तो डिफरेंट साइन हमेशा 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 सब्ट्रैक्शन ही होगा और जो ग्रेटर नंबर होगा उसका साइन यूज किया जाएगा। समझ में आई बात? यानी अगर मुझके, मुझसे कहा जाए फिफ्टी प्लस ट्वेंटी, मुझसे कहा जाए माइनस फिफ्टी माइनस ट्वेंटी, मुझसे कहा जाए माइनस फिफ्टी प्लस ट्वेंटी, मुझसे कहा जाए प्लस फिफ्टी माइनस ट्वेंटी, तो देखिए चूंकि दोनों के साइन कैसे हैं, पॉजिटिव, यहां प्लस लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि आप जानते हैं कि अगर नंबर के आगे कोई साइन नहीं है तो that number will be considered as positive number, ठीक है। अब इन दोनों के साइन अलग अलग हैं, सेम है? इन दोनों के साइन सेम है कि अलग? साइन की बात मैं कर रहा हूं, इनके दोनों के साइन, साइन अलग अलग दिख रहे हैं आपको। ये माइनस ये भी माइनस में है, नहीं मुझे माइनस की, मुझे माइनस से ही मतलब उसी साइन की बात कर रहा हूं, पॉजिटिव या निगेटिव। ये दोनों पॉजिटिव नंबर हैं, ये दोनों निगेटिव नंबर हैं, ठीक है। तो हमने अभी क्या, हाँ वही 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 मैं कहना चाहता हूं कि अगर दोनों के साइन सेम है, दोनों माइनस में है, तो दोनों प्लस हो जाएंगे, यहां दोनों यहां भी प्लस हो जाएंगे। हमने अभी क्या कहा, अगर दोनों के साइन सेम है तो दोनों हमेशा प्लस ही होंगे, और साइन कौन सा लगेगा, जिस साइन के वो हैं। क्योंकि ये दोनों माइनस के हैं तो ये माइनस होगा। ये रूल्स हम इसलिए बता रहे हैं कि जब अलजेब्रा आप करेंगे तो अलजेब्रा में भाई algebra is the mathematics of sign, algebra जो है वो साइन की मैथमेटिक्स है, प्लस माइनस की मैथमेटिक्स है। तो अगर जब तक आपको प्लस माइनस में कंफ्यूजन होगा और मानोगे नहीं, ट्वेल्थ क्लास लेवल तक के स्टूडेंट्स गड़बड़ कर जाते हैं वहां पर, ठीक है। इन दोनों के साइन सेम है कि अलग अलग हैं? इसके भी अलग अलग हैं। अलग अलग साइन में रूल क्या बताया गया, हमेशा सब्ट्रैक्शन होगा और साइन किसका लगाएंगे, जो ग्रेटर नंबर होगा, ठीक है। जैसे ये, ये, ये सब्ट्रैक्शन होगा थर्टी आएगा, ये भी सब्ट्रैक्शन होगा थर्टी आएगा, लेकिन यहां पर ग्रेटर नंबर है फिफ्टी जो कि नेगेटिव है इसलिए नेगेटिव में आएगा, यहां ग्रेटर नंबर है फिफ्टी जो कि पॉजिटिव है इसलिए पॉजिटिव आएगा, और पॉजिटिव साइन लगाने की जरूरत नहीं होती, वो नंबर ऑलरेडी पॉजिटिव होता है। तो ये ऑपरेशन समझ में आ गए। अब बताइए क्या आप लार्जेस्ट, लार्जेस्ट पॉजिटिव इंटीजर बता सकते हैं कौन सा है largest integer? Can you tell, give the answer. क्या ऐसा हो सकता है, बताया जा सकता है? नहीं, हाँ, एंडलेस, यानी कि अगर पूछा गया is it possible to से कि which is the largest number in the set of integer, बोले no it is not possible to से, उसे नहीं बताया जा सकता। अच्छा, निगेटिव में बताया जा सकता? नहीं बताया जा सकता है, ठीक है। अच्छा, अब अगर हमसे ऑर्डरिंग कहा जाए भाई ग्रेट, आप बढ़ते हुए क्रम में लिखिए या असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो आप जानते हैं जो नंबर, जरा देखिए, जो नंबर जितना बड़ा होता है, अगर मान लें फिफ्टी थर्टी लगा दें तो बड़ा कौन है, लेकिन अगर साइन चेंज हो जाएगा, निगेटिव लगा दें, तो जो सबसे बड़ा नंबर निगेटिव का होगा वो सबसे छोटा हो जाएगा, ठीक है। ये बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि अगर माइनस लगा दिया जाए तो अब कौन सा नंबर बड़ा हो जाएगा, थर्टी। और ये साइन आप जानते हैं इसका मुंह जिधर होता है वही नंबर बड़ा होता है, ठीक है। जैसे घर में होता है ना कि आपको जिससे काम होता है आप उधर ही मुंह घुमा लेते हैं, उसको आप बड़ा मान लेते हैं। मम्मी से काम है तो मम्मी मम्मी मेरी उधर आप देखने लगे, ठीक है। पापा से काम है तो मम्मी उधर हो गई, पापा से काम हो गया। तो जो जिस जिधर आपका मुंह है समझ लीजिए उस, उस समय आपके लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, ज़्यादा बड़ा है। ये मैथ, ये जनरल लाइफ का रूल है, तो वही नंबर सिस्टम में भी लागू होता है, ठीक है। अच्छा, यानी कोई भी स्मॉलेस्ट इंटीजर नहीं होता। अब मैं अगर आपसे कहूँ कि फोर और माइनस टू, एक नंबर में फोर दे दूँ, वो छोटी बात मैं बता रहा हूँ, और एक नंबर में माइनस टू दे दूँ और मैं कहूँ इनमें से बड़ा कौन है, तो नो डाउट आप जानते हैं कि नो, कौन सा नंबर बड़ा है और इसका साइन किधर क्यों लगाया जाता है, ठीक है। तो ये आप जानते हैं ग्रेटर लेस नंबर कैसे होते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे अरेंज करने के लिए कहूँ, कुछ नंबर्स मैं दे रहा हूँ, six minus eight minus seven eight minus three zero, arrange in the ascending order. Ascending order का मतलब क्या होता है? डिसेंडिंग ऑर्डर, सक्सेसर, प्रीडिसेसर, ये नाम याद रखिएगा। इसको जरा असेंडिंग ऑर्डर में लिखिएगा, असेंडिंग ऑर्डर। अच्छा, मैं तो जानता हूँ क्या करता हूँ, अब ऐसे सर्च करना पड़ेगा ये नंबर, फिर ये ढूंढना पड़ेगा। तो मेरी आदत जानते हो क्या होती है, हमको छोटे से बड़ा लिखना है ना, हमको उधर बड़े की तरफ जाना है ना, तो हम देखो लिखते कैसे हैं, हम पहले सिक्स लिख लेंगे, एक रफ में हम मैं लिख रहा हूँ। फिर देखिए माइनस एट इधर लिखेंगे, हमको मालूम इधर आएगा, माइनस सेवन इधर कहीं आएगा, एट इधर कहीं आएगा, माइनस थ्री इधर कहीं आएगा, जीरो इधर कहीं आएगा। तो हमको क्या करना पड़ा, ढूंढना नहीं पड़ा, एक रफ लिया हमने, रफ में हमने ऐसे नंबर्स लिख लिए, ठीक। अब हमने फेयर में लिख दिया minus eight comma minus seven minus three zero six eight. अब इसमें हम चाहें तो साइन लगा सकते हैं ग्रेटर लेस का, तो मुंह किधर रहेगा उसका, मुंह हमेशा बड़े की तरफ रहता है। तो ये आपका असेंडिंग ऑर्डर हो गया। तो ये, ये चीज़ रफ में करते हैं, जैसे कि चूंकि नंबर आगे पीछे है ना, एक क्रम से ऐसे आ जाते हैं नंबर। अच्छा, दो नंबर्स को ऐड करने का तरीका क्या बताया गया था? देखिए नंबर लाइन में अगर हम आपसे कहें कि नंबर लाइन में शो करिए, तो नंबर लाइन में शो करना समझ में आ गया। प्लस करना है तो राइट में जाना है, माइनस करना है तो लेफ्ट में जाना है। तो अगर आपसे कहा जाए add six and minus four, जैसे आपका से कहा जाए कि add six and minus four on number line, अगर मैं कहूँ ऑन नंबर लाइन, तो पहले आप क्या करेंगे, नंबर लाइन बनाएंगे, one two three four five six seven, तो one two three four five six seven, पहले जीरो से सिक्स में जाएंगे ऐसे, और जब पहुंच जाएंगे तो उससे फोर कदम पीछे लौटेंगे, तो जब फोर स्टेप पीछे लौटेंगे तो हम टू पे आ जाएंगे। तो ये तो नंबर लाइन का सिस्टम हुआ, ठीक है। लेकिन अगर मैं ऐसे ऑपरेशन करता हूं तो सिक्स और माइनस फोर को ऐड करना है, तो हमने कहा था अगर दो नंबर को ऐड करना है और they are of the opposite sign, तो ऑलवेज यू डू सब्ट्रैक्शन. अगर दोनों अपोजिट साइन के हैं तो हमेशा सब्ट्रैक्शन करिए और जो नंबर बड़ा होता है उसका साइन लगाइएगा, ठीक है। तो सब्ट्रैक्शन में क्या आएगा, ये सिक्स आएगा, और जो नंबर बड़ा है, बड़ा दिख रहा है आपको ये, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, टू आएगा, और नंबर बड़ा चूंकि पॉजिटिव है तो प्लस टू आ जाएगा। तो ये आप जानते हैं। अच्छा, माइनस फोर माइनस सिक्स, दूसरा मैं आपको दे रहा हूं add minus four and minus six, तो को लिखा कैसे जाएगा, minus four plus minus six. तो पहले तो आप नंबर लाइन पे क्या करेंगे, ए, हाँ नंबर लाइन तो खैर देखो जितना चाहिए नंबर लाइन में उससे एक आध नंबर ज़्यादा होने चाहिए, नियम होता है, जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है उससे कम से कम एक नंबर ज़्यादा होना चाहिए। दूसरी बात, नंबर लाइन में दोनों तरफ एरो होने चाहिए, ये नंबर लाइन की खासियत है, रिक्वायरमेंट से एक दो नंबर ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। आप सबसे पहले क्या करेंगे नंबर लाइन पे, हम्म, और उधर वन टू थ्री फोर कुछ नंबर लिख देंगे पॉजिटिव में। हाँ, फिर जीरो से, हाँ कैसे ऐड करेंगे, <clears throat> किधर, लेफ्ट या राइट? हाँ लेफ्ट, तो पहुंच जाएंगे किस नंबर पे? हाँ, तो ये तो हो गया सिंपल प्लस माइनस करने का तरीका, ठीक है। एक आता है आपका मॉडुलस, क्या आता है? मॉडुलस। मॉडुलस समझ लीजिए क्या होता है। मॉडुलस वर्ड चूंकि यूज किया गया है, मॉडुलस का मतलब होता है कि no sign, sign should not be there. जैसे मैं फाइव नंबर है कोई फाइव और उसका मॉडुलस निकालना है तो फाइव आएगा, और अगर माइनस फाइव है और इसका मॉडल निकालना है तब भी फाइव आएगा। हमने नो साइन बोला है, हमने ये नहीं कहा पॉजिटिव साइन, समझ लीजिएगा। वो एक अलग चीज़ है कि मैथमेटिक्स में जहाँ पर साइन नहीं होता है वहाँ पर कौन सा नंबर साइन माना जाता है, प्लस या माइनस। हाँ, वो एक अलग बात है कि जहाँ साइन नहीं होता वहाँ प्लस माना जाता है, लेकिन आप यहाँ पर पॉजिटिव साइन नहीं लगा सकते, ध्यान रखिएगा। मॉड का मतलब होता है विदाउट साइन, ठीक है। तो ये आपका मॉडुलस होता है। अगर ये मॉड ऐसे दो पैरेलल लाइंस के बीच में नंबर लिखा हुआ है, इसका मतलब आप मॉडुलस वैल्यू ले रहे हैं, ठीक है। नोट करिए इसको। हम्म, एक क्वेश्चन लिखिए, मैं बिल्कुल बोल रहा हूं आपको, सुनिए ध्यान से। है क्वेश्चन है कि shopkeeper makes a profit of rupees thousand in one month and loss of rupees one thousand two hundred in another month, what will be his total profit और लॉस? कैसे निकालेंगे? He has a profit of rupees thousand, लिखिए अ शॉपकीपर, नोट करिए, a shopkeeper makes a profit, a shopkeeper makes a profit of rupees one thousand in one month, one thousand in one month and loss of rupees one thousand two hundred in another month. यानी कह रहे हैं प्रॉफिट है rupees one thousand in one month एक महीने में, एंड लॉस है rupees one thousand two hundred in other month, another month. तो आपको निकालना है कि नेट प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। इन्होंने यहाँ एक क्वेश्चन पूछा क्यों, ये केवल आपसे जानना चाहते थे कि आप एक नंबर को प्लस और एक नंबर को माइनस में कैसे लिखेंगे। तो आप लिखेंगे कैसे, क्योंकि हमको प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन नहीं लगाना है ना। तो आप लिखेंगे, जब क्वेश्चन कैसे लगाएंगे, आप लिखेंगे जो प्रॉफिट है ना वो है प्लस रुपीज़ वन थाउजेंड, और जब आप लॉस लिखेंगे तो आप लिखेंगे माइनस रुपीज़ वन थाउजेंड टू हंड्रेड। अब आपको टोटल लॉस है या गेन हमको नहीं मालूम, तो हम लिखेंगे टोटल लॉस और गेन जो भी हो रहा हमें, तो टोटल का मतलब दोनों को प्लस करना है, दोनों को प्लस करना है। तो हम क्या करेंगे, वन थाउजेंड में प्लस कर देंगे माइनस वन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो आंसर में आ जाएगा माइनस टू हंड्रेड, और माइनस से इंडिकेट करता है कि उसका लॉस हो रहा है। ठीक है, अब आप कहेंगे देखने से मालूम हो रहा है, देखिए हमको प्रॉफिट लॉस का फार्मूला नहीं लगाना है, हमको नंबर सिस्टम से बताना है कि उसका प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। ठीक है, <clears throat> अब जरा समझिएगा। अब हमने कहा भाई मैं तो प्रॉफिट को निगेटिव लेता हूँ, मैं तो लॉस को पॉजिटिव लूँगा, मेरी, मेरा लॉस मेरा फायदा होता है। तो हम आपसे देखिए, अब आप <clears throat> हम इस नंबर सिस्टम से इसको समझाना चाहते थे। आपने कहा भाई हमारा लॉस होना मेरा, मेरा फायदा है, मेरा लॉस हो जाए, तो हमने क्या किया, लॉस को पॉजिटिव लिख दिया, मान लेते हैं, ठीक है, और प्रॉफिट को निगेटिव लिख दिया। अगर मैंने, हमने कहा लॉस को मैं पॉजिटिव लिखूंगा, पहले नोट कर लीजिए फिर हम बात करें। अब जरा समझिएगा, <clears throat> हमने कहा मैं प्रॉफिट को निगेटिव लेना चाहता हूं, ले लो निगेटिव, और लॉस को पॉजिटिव कर दो, ये निगेटिव ये पॉजिटिव, आपका आंसर पॉजिटिव आएगा। तो पॉजिटिव आपको, मैं अगर मैं कह रहा हूं मैं प्रॉफिट को निगेटिव लिखना चाहता हूं और मैं लॉस को, वैसे ऐसा होता नहीं है, मैं लॉस को पॉजिटिव कर रहा हूं। आपने जब दोनों नंबर्स को प्लस किया तो प्लस आ गया आपका। आपने प्लस किसको माना था? अभी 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 किसको माना है प्लस, और प्लस में मेरा आंसर आ रहा है, तो इसका मतलब मैं, मेरा लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है।
आपने प्लस किस किसके लिए यूज किया है, और आपका प्लस में ही आंसर आ रहा है तो आपका लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है? नहीं नहीं, आपने जो साइन उसके लिए माना वही साइन आ रहा है, तो इसका मतलब लॉस हो रहा है। समझ आ रही बात नहीं आ रही है भाई? आप देखिए, अब आपने कहा ऐसा क्यों माना आपने? देखिए होता क्या है, एक रीजनिंग होती है मैथमेटिक्स में, होती है ना, और रीजनिंग कहते हैं कि प्लस को अगर मैं इंटू मान लूं, माइनस को मैं डिवाइड मान लूं, ऐसा लिख देते हैं वो, है ना। साइन चेंज मतलब वो एक क्वेश्चन देंगे आपको कि two into three minus four plus five divided by seven plus six, ऐसा क्वेश्चन दे दिया। इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करने आते हैं आपको? <clears throat> कैसे सॉल्व करते हैं, क्या नियम लगाते हैं इस सॉल्व करने में? अरे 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 अरे, क्या क्या कर रहे हो भाई, माइनस कैसे कर दोगे जरा? ना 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 ना, रुको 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 रुको। अब पता नहीं वो अभी आपके लेवल में आया नहीं आया, मैं बता देता हूं। एक रूल होता है इस प्रकार से, बॉडमास पढ़ा है आपने? एक होता है बॉडमास, बदमाश नहीं है ये, ये मैथमेटिक्स की बदमाशी है, बदमाश, वैसे ये बॉडमास है, ठीक है। क्या मतलब होता है जरा समझिएगा। एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन, क्या होता है? सब्ट्रैक्शन होता है। ए का मतलब होता है एडिशन, एम का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। हाँ लेकिन लेकिन आप भूल गए, हाँ तो हो सकता है बताया हो। और डी का मतलब होता है डिवीजन। कोई क्वेश्चन आया होगा उसमें कंफ्यूजन हो रहा होगा। ओ का मतलब होता है ऑफ और बी का मतलब होता है ब्रैकेट। देखिए इसमें जो पहले होगा वो पहले सॉल्व किया जाएगा। आपने देखा होगा ना, जैसे कभी ये ब्रैकेट लगता है, ये कर्ली ब्रैकेट भी होता है, रेक्टेंगुलर ब्रैकेट होता है, ब्रैकेट्स पढ़े हैं ना आपने। तो सबसे पहले अगर कहीं ब्रैकेट लगा है तो ब्रैकेट सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। ऑफ का मतलब क्या होता है? से जैसे आप पढ़ते हैं ना सिक्सटी परसेंट ऑफ सेवन, तो ऑफ को क्या लिखते हैं आप? इंटू लिखते हैं ना, इंटू लिखते हैं ना। लेकिन अगर देखिए अब मल्टीप्लिकेशन भी यहां लिखा हुआ है, लेकिन ऑफ पहले सॉल्व होगा, ऑफ के बाद में डिवीजन पहले होगा, ठीक है, फिर मल्टीप्लिकेशन होगा, फिर एडिशन होगा, फिर सब्ट्रैक्शन होगा। ये ऑर्डर होता है। पहले इसे नोट करिए फिर हम बात करते हैं। पहले ये नोट कर लीजिए, ब्रैकेट ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई ही होता है। आपने पढ़ा है ना कि सेवेंटी परसेंट ऑफ हंड्रेड कितना होगा, यानी of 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 word use किया है ना, जैसे आपने कहा सिक्सटी परसेंट ऑफ फाइव कितना होगा, ठीक है, या, या twenty, twenty by three of five बताओ, वन थर्ड ऑफ ट्वेंटी कितना होगा। जैसे आप पढ़ते ना one third of one third of twenty one, तो आप वन अपान थ्री और ऑफ को इंटू लिखते हैं, याद है ना। तो ऑफ और मल्टीप्लाई भी इंटू होता है, लेकिन पहले ऑफ सॉल्व होगा। तो ये पहले नोट कर लीजिए अलग से, ऐसे आप मेमोरी में फीड कर लीजिए अपनी, ठीक है। अब जरा समझिएगा, अब मैं इस क्वेश्चन पे आता हूं। मैं बता कुछ और रहा था लेकिन एकदम से वो दिमाग में आ गया। अब इस ये जो हमने बदमाश लिखा है ना, बदमाश, बदमाश ना पढ़िएगा ये, वैसे, वैसे तो ये मैथमेटिक्स की बदमाशी है, लेकिन ये बॉडमास है। देखिए ध्यान से, अब हम पहले इसमें हम दोबारा लिख लेते हैं बॉडमास। बॉडमास क्या यहाँ ब्रैकेट है? नहीं है। ऑफ है? नहीं है। पहले आप क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। कहा ऑफ कहाँ है? ऑफ लिखा, ऑफ लिखा होता है, ऑफ लिखा होता है भाई, मल्टीप्लाई नहीं किया जाएगा। ये मल्टीप्लाई ऑफ नहीं है, मल्टीप्लाई तो एम से आ गया ना। तो पहले ऑफ के बाद क्या आया, डिवीजन। तो पहले क्या सॉल्व किया जाएगा, डिवीजन सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, डिवीजन कैसे सॉल्व होता है? अगर टू डिवाइडेड बाई थ्री है तो डिवीजन सॉल्व कैसे किया जाता है? नहीं, कैसे सॉल्व किया जाता है बताइए। नहीं नहीं, टेबल नहीं भाई, देखो थ्री के अपान में वन है। डिवीजन सॉल्व करने का तरीका देखिए, इस डिवीजन को मल्टीप्लाई कर दीजिए, कर दिया, और इस नंबर को पलट दीजिए, नंबर क्या आ गया, वन बाई थ्री। समझ में आ गया? तो पहले तो मुझे डिवीजन सॉल्व करना था, और सब ऐसे ही लिखे रहेंगे, two into three minus four plus five into ये वन अपान सेवन और प्लस सिक्स। यहां तक बात समझ में आ गई। अब चूंकि डिवाइड नहीं हो सकता ना ये पूरा पूरा, अगर ये फाइव लिखा होता तो वन आ जाता भाई। मान लिया यहां पर फाइव लिखा होता यहां पर, तो फाइव डिवाइडेड बाई फाइव वन लिख देते हैं हम। ये ऐसा नंबर है कि पूरा पूरा डिवाइड कर नहीं रहा है, तो डिवीजन हो गया। डिवीजन बाद साइन कौन सा है, मल्टीप्लाई का है, तो मल्टीप्लाई करिए, two into three six minus four, इसका मल्टीप्लाई कैसे होता है, सेवन बाई वन, तो मल्टीप्लाई में पलट देते हैं वैल्यू, मल्टीप्लाई में नहीं पलटा जाता है। मल्टी, मल्टी देखिए ये फाइव जो लिखा है वो न्यूमरेटर में है, डिनोमिनेटर में है, किसमें है? तो न्यूमरेटर का न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में होता है, ठीक है। फाइव के नीचे डिनोमिनेटर कुछ लिखा हुआ है, वन है ना, तो आप अपनी जानकारी के लिए वन मन में रखिएगा। तो फाइव का वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव आएगा और नीचे सेवन आएगा, हो गया मल्टीप्लाई। अब मल्टीप्लाई खत्म, अब क्या करेंगे आप, एडिशन। देखो पहले ये माइनस नहीं कर सकते आप, सिक्स माइनस फोर नहीं कर सकते आप, सिक्स माइनस फोर नहीं कर सकते आप, आंसर वही आएगा देखिए, लेकिन आप पहले इसको, इसको और इसको प्लस करेंगे आप, six six twelve, twelve plus five by seven plus minus four, पहले इसको प्लस करेंगे आप। अब आप कहेंगे अगर सिक्स माइनस फोर कर दें टू आ जाएगा, काम चलेगा, आंसर आ जाएगा आपका, लेकिन बॉडमास जो कहता है वो रूल गलत है। अभी कई साल, कई, कई साल पहले एक लखनऊ का एक कॉलेज था, नाम नहीं लेंगे, वहाँ उन्होंने एक स्टूडेंट को फेल कर दिया इसी बात पे, उसने ये गलती कर दी थी कई क्वेश्चंस में, ठीक है। तो गार्जियन कई बार कई टीचर से बात की, हमको भी लिवा के ले गए, हमसे बोले, तो मैं वहाँ कॉलेज गया, लेकिन नियमता दैट एग्जामिनर वर करेक्ट। भाई उस लड़के ने क्या कर दिया था, सिक्स माइनस फोर टू कर दिया था, नहीं मुझे, और टू प्लस सिक्स एट हो गया, तो टू किया और plus five by seven plus six किया, फिर सिक्स और टू को ऐड किया, minus five plus five by seven और कितना आएगा, तो छप्पन पाँच इकसठ बटे सेवन, ये आ गया। लेकिन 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 ये क्या रूल, रूल गलत है ना। रूल क्या कहता है, पहले आपको एडिशन करना पड़ेगा। देखिए अगर आंसर निकालना कोई, कोई बात नहीं, लेकिन अगर ऐसा सॉल्व करने के लिए आपसे कहा जाए तो आपको पहले ऐड करना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसको पहले ऐड करो, कितना आएगा, बहत्तर। हम्म, यार पूरा कंप्लीट करेंगे ना, होल नंबर थोड़ी लिखेंगे हम, पूरा एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे ना। Eighty four, eighty four plus five कितना होगा, eighty nine by seven minus four. अब देखो प्लस हो गया है, अब आप माइनस करिए, क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, एलसीएम सॉल्व करना आता है ना आपको, सिक्सटी वन बाई सेवन। देखो आंसर वही आ रहा है, आपने, आपने सिक्स में माइनस फोर किया था पहले, तब भी वही आंसर आ रहा है, लेकिन रूल इज रॉन्ग। रूल कहता है पहले एडिशन करिए, जो रिजल्ट आवे उसमें सब्ट्रैक्शन करिए। इसे अलग से नोट करिए पहले, फिर हम बात करें।
ये हम बहुत बेसिक चीज़ें बता रहे हैं। मतलब देखिए आंसर अगर आपको किसी कंपटीशन में जहाँ पर एमसीक्यू है, जहाँ पर ऑप्शन है, वहाँ कोई भी रूल लगा दीजिए, ये आंसर आना चाहिए। लेकिन जहाँ पर आपसे कहा जाए कि आप इसको सॉल्व करिए तो आप यहाँ पर धोखा मत खाइएगा, माइनस मत कर देना, पहले एडिशन वाले सब हो जाएंगे तब सब्ट्रैक्शन होगा। हाँ ठीक है, लिखिए प्रॉपर्टीज ऑफ addition. Integers का एडिशन कुछ प्रॉपर्टीज को फॉलो करता है। प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन, अभी जो नेमिंग बताने जा रहा हूं इन्हें याद रखिएगा, ठीक है। एडिशन की प्रॉपर्टीज भी आएंगी और मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन की आएंगी। देखो पहली प्रॉपर्टी, मैं इंटीजर की बात कर रहा हूं, पहली प्रॉपर्टी है ClosureProperty. हेडिंग है आपकी properties of addition, of addition. पहली प्रॉपर्टी है ClosureProperty, ClosureProperty. जरा समझिएगा, अगर दो नंबर, दो इंटीजर ले लीजिए, कोई भी दो इंटीजर मन में आप मानिए और दोनों इंटीजर्स को प्लस करिए तो रिजल्ट आएगा, तो वो इंटीजर होगा कि नहीं होगा? हमेशा होगा। अच्छा, तो आप लिखेंगे कि if A and B are two integers, अगर ए और बी दो इंटीजर्स हैं, then A plus B will also be an integer, will also be an integer. यानी अगर ए और बी दो इंटीजर हैं तो उनका प्लस भी इंटीजर होगा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि इंटीजर एडिशन के केस में ClosureProperty को फॉलो करते हैं। वर्ड समझ में आया? तो आप लिखिए नीचे स्टेटमेंट लिखो, it means, it means the sum of integers follow ClosureProperty, the sum of integers follow ClosureProperty, follow ClosureProperty. ये ClosureProperty को फॉलो करते हैं। समझ में आया? कभी-कभी एक लैंग्वेज चेंज हो जाती है कि integers are closed under the operation of addition, इसको ये भी लिखा जाता है। देखिए integers are closed, integers are closed under summation. समझ में आई बात नहीं आई है? ऐसा भी लिख देते हैं। क्लोज्ड का मतलब ये होता है कि वो ClosureProperty को फॉलो करते हैं। तो दो नंबर का समेशन हमेशा इंटीजर होगा, दो इंटीजर का समेशन हमेशा इंटीजर होगा, ठीक है। अब लिखिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, दूसरी प्रॉपर्टी है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी।
Commutative property. देखिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है। अगर दो Integers को आप प्लस करिए, ठीक है, और एक उन और बाद में उन्हीं Integers की ऑर्डर चेंज करके प्लस करिए, देखो आंसर सेम आएगा कि अलग-अलग आएगा। दो कोई भी इंटीजर अपने मन में मान लीजिए और उनको प्लस करिए और दोबारा में उनका ऑर्डर चेंज कर दो, जो पहले लिखा था बाद में लिख दो, जो बाद में लिखा था उसको पहले लिख दो, देखो दोनों का सेम है, सेम आएगा ना। तो आप लिखेंगे if A and B are two integers, if A and B are two integers then A plus B is equal to B plus A. इसका मतलब ये हुआ कि जो Integers का जो समेशन होता है वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। यानी if we change the order of the numbers, numbers का ऑर्डर अगर हम ऑर्डर चेंज करें, एग्जाम्पल के तौर पर हम माइनस फोर प्लस सेवन करें या सेवन प्लस माइनस फोर करें, तो दोनों का रिजल्ट सेम आएगा। ठीक है, बहुत छोटे क्लासेस में हमको ये पढ़ाया जाता था, उसमें लिखा होता था minus four plus seven is equal to, यहाँ पर question mark plus minus four, तो हमको यहाँ फिल करना होता था। छोटे क्लास में पेपर जो आता था ना उसमें फिल करने को दिया जाता था। ये है, उसमें प्रॉपर्टी के नाम हमको नहीं मालूम थे, लेकिन काम वही था। अब लिखिए associate property, ये नाम याद रखिएगा, associate property. लिखिए if A B C are three integers, if A B C are three integers, तीसरी है associate property. कहते हैं if A B C are three integers, तीन Integers हैं, then ठीक है, चूँकि addition करना है ना, तो बोले आप भाई देखिए addition करते वक्त आप एक साथ तो तीनों को ऐड नहीं कर सकते, ग्रुप बनाते हो ना दो दो का। तो देखिए ये कह रहे हैं कि आप इन दो नंबर को प्लस क्यों करो, आपने इनको प्लस कर दिया पहले, ब्रैकेट का मतलब अभी हम बता चुके हैं, ब्रैकेट पहले सॉल्व करना है, पहले किसको प्लस करना है, इस ब्रैकेट को, और फिर सी प्लस करो या A plus B plus C करो। तो यहां पहले किसको प्लस करना है, लास्ट पी प्लस को, यानी दोनों रिजल्ट कैसे आएंगे, सेम आएंगे। इसका मतलब एडिशन के केस में जो Integers होते हैं वो associativeProperty को फॉलो करते हैं, ठीक है। यानी एग्जाम्पल के तौर पर आप minus five plus minus seven ये दो नंबर्स प्लस करें और फिर प्लस करें एट, या आप minus five plus minus seven plus eight इन दो नंबर्स को प्लस करें, इसके बाद माइनस फाइव प्लस करें, result will be the same, दोनों का रिजल्ट सेम आएगा। तो ये आपकी associativeProperty होती है, ठीक है। अब लिखिए आइडेंटिटी प्रॉपर्टी, अगला है आइडेंटिटी प्रॉपर्टी। क्या हो रहा आज तो बहुत, यहाँ तो नेट स्पीड ठीक आ रही है, आपकी येलो दिखा रही है, स्पीड भी ठीक आ रही है। अब जरा समझिएगा, मैं आइडेंटिटी की बात कर रहा हूं, जरा सुनिए ध्यान से। एडिशन के केस में सुनिए, एक वो नंबर बताओ, वो इंटीजर बताओ जिसको किसी भी नंबर में ऐड करने पर कोई फर्क ना पड़े, तो ये आपका additiveIdentity है। ये कैसी आइडेंटिटी है? additiveIdentity है, एडिशन के केस में आइडेंटिटी है। यानी कि जीरो अगर किसी इंटीजर में हम ऐड कर देते हैं तो उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। यानी अगर हम मान लें कि if a is an integer, अगर मैं ए को मान लेता हूं कि एक इंटीजर है, देन ए प्लस जीरो करें या जीरो प्लस ए करें, दोनों ही केसेस में ए आएगा, जीरो इसके एडिशन को इफेक्ट नहीं करेगा, करेगा नहीं करेगा। तो आप जीरो को हम क्या कहेंगे, वो आइडेंटिटी है। किस केस में? प्लस के केस में, तो इसको नाम कहा जाएगा additiveIdentity, ठीक है। तो लिखो here zero is identity element, here zero is identity element, zero is identity element, identity element. इसका नाम है called additive identity, additive, additiveIdentity, इसको हम additiveIdentity कहते हैं, ठीक है।
अब एक और आता है additive inverse. ये सभी नाम जो आपको बताए जा रहे हैं ना, ये जितने भी ऑपरेशन होंगे सब में यूज होंगे अलग-अलग नाम से। मल्टीप्लिकेशन में भी यही सब रूल्स होंगे, लेकिन वो ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन का होगा, ठीक है। इसके बाद अगला है additive inverse. Additive inverse जरा समझिएगा, आपको मैंने एक इंटीजर दिया फाइव, फाइव में आप क्या प्लस कर दें कि additive identity आ जाए। additive identity क्या होती है? जीरो। तो फाइव में क्या प्लस कर दें कि आपका जीरो आ जाए? हाँ, तो किसी भी नंबर में अगर ऐसा नंबर प्लस कर दिया जाए कि आपको additive identity मिल जाए, तो जो नंबर प्लस किया गया है वो आपका कहता है additive inverse. नहीं समझे? अगर दो नंबर का समेशन, दो नंबर का समेशन जीरो है, जीरो क्यों है? क्योंकि जीरो क्या है? आइडेंटिटी एलिमेंट फॉर एडिशन है, ठीक है। तो जो दोनों नंबर होते हैं ना, वो एक दूसरे के मल्टी additive inverse होते हैं। मतलब जैसे फाइव में आपने प्लस किया माइनस फाइव, तो माइनस फाइव में क्या प्लस कर दें? प्लस फाइव। तो आप लिखिए जरा, if sum of two number is zero, if sum of two number is zero, if sum of two number is zero, then, then each number is additive inverse of other, additive inverse of other. मतलब समझिएगा, देखो मतलब ये हो गया कि if a, a is an integer, अगर मैं कहूं कि ए एक इंटीजर है, देन देखो ए में अगर प्लस कर दीजिए माइनस ए तो जीरो आएगा। तो ए का additive inverse क्या है? माइनस ए, और, और माइनस ए का क्या है? ए। ये दोनों एक दूसरे के additive inverse है, ठीक है। नोट करिए, फिर स्टेटमेंट लिखवाते हैं। तो आप लिखिए here A is the additive inverse of minus A, A is the additive inverse of minus A, and minus A is the additive inverse of A, and minus A is the additive inverse of A. मतलब ये एक दूसरे के additive inverse हैं। अगर ए में माइनस ए प्लस करें तो जीरो, माइनस ए में प्लस ए करें तो जीरो, तो दोनों एक दूसरे के additive inverse हैं। तो अगर मुझसे कहा जाए कि additive inverse होता क्या है, तो आप कहेंगे अगर दो नंबर का समेशन जीरो आता है फिर दोनों नंबर एक दूसरे के additive inverse होते हैं। ठीक है, अब हम इन्हीं प्रॉपर्टीज को सब्ट्रैक्शन में टेस्ट करने जा रहे हैं। जो addition में किया था ना, इन्हीं प्रॉपर्टीज को हम सब्ट्रैक्शन में चेक करने जा रहे हैं। तो लिखिए प्रॉपर्टीज ऑफ सब्ट्रैक्शन। इन प्रॉपर्टीज को याद रखिएगा कि नेक्स्ट टर्म पे हम इन प्रॉपर्टीज के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आपको फौरन बताना पड़ेगा। Properties of subtraction, properties of subtraction पहले लिखिए ClosureProperty. ClosureProperty देखो जरा, प्रॉपर्टीज ऑफ सब्ट्रैक्शन, पहला ClosureProperty. बताइए अगर दो इंटीजर हैं तो उनका सब्ट्रैक्शन हमेशा इंटीजर होता ही नहीं होता है। तो आप लिखेंगे if A and B are two integers, two integers, then A minus B is also integer. इसका मतलब क्या हुआ, आप लिखेंगे it means the sub so integers follow the closure property. ठीक है, दूसरा है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी देखिए, अगर if A and B are two integers, अब बताइए <clears throat> कम्यूटेटिव में आइए, अगर ए और बी दो इंटीजर हैं तो A minus B, B minus A same होगा, यानी आप कहेंगे कि A minus B is not equal to B minus A. इसका मतलब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं करता। ठीक है, तो आप लिखेंगे it is not following commutative property. भाई आप एग्जाम्पल ले लीजिएगा, एग्जाम्पल आप टू माइनस थ्री करो और थ्री माइनस टू करो, दोनों वैल्यू सेम नहीं आएंगी, यानी कि सब्ट्रैक्शन में कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती। एसोसिएटिव करता है ये, तीसरा है associativeProperty. associativeProperty, अगर a माइनस बी कर दो और फिर माइनस सी करो, या a माइनस बी माइनस सी कर दो, वैल्यू सेम आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि, क्योंकि देखिए ध्यान से, अगर इसका ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस बी माइनस सी आएगा, लेकिन यहां माइनस अंदर जाएगा तो माइनस बी प्लस सी हो जाएगा। तो यानी ये associativeProperty को फॉलो नहीं करता। हाँ, जीरो इसका आइडेंटिटी होता है, जीरो इसका आइडेंटिटी होता है, तो आइडेंटिटी एलिमेंट क्या हो जाएगा? जीरो। और multiplicative inverse, sorry additiveInverse minus A का क्या होगा? प्लस ए होगा, ठीक है।